आज केसे में हम इस लाट का मॉडल करेंगे और इसे मोडल करते वक्ट माया के जो बेशिक माडलिंग टूल से उनके बारे में दिसकोशन करेंगे पिछले वीडियो में हमने माया के यूजर इंटरफेस के बारे discussion किया था और उसे कस्टमाईज करते हैं इसके बारे में भी जाना था अगर आप माया में नए हैं और अगर आपको माया के user interface में कुछ confusion है तो आप जाकर वो वीडियो ज़रूर देखिए आज की वीडियो में हम इस कोक्टिन का मॉडल करेंगे तो सबसे पहले मैं फाइल में आ रहा हूं और फाइल में आकर न्यू सीन कर लेता हूं अब हमारा एक न्यू सीन क्रियेट हो गया है नाव मैं स्पेस बार प्रेस कर रहा हूं ताकि मैं फोर पैनल व्यू में आ सकूँ और किसी भी ऑब्जेक्ट को मॉडल करने के लिए हमें एक रेफरेंस इमेज की ज़रूरत होती है और कोक्टिन के मॉडल की हजार इमेजेस हम इमेज सर्च करते हैं तो आपको यह सारी इमेजेस मिल जाएंगी यह जो इमेज है इसे हम as a reference यूज करने वाले है तो मैं इसे close कर रहा हूं और मैं माया में आ जाता हूं माया में आकर मैं front view में आ रहा हूं and front view में हम view में आते हैं and यहां पर अगर image plane में आते हैं तो यहां 0 1 ने यह मेरा original यह मेरा reference image तो मैं इसे open कर रहा हूँ तो यह reference image यहाँ माया में open हो गया मैं space बार वापस एक बार press करता हूँ ताकि मैं 4 panel view में आज हो और मैं इसे select करके थोड़ा सा पीछे कर लेता हूँ प्योंकि यह मेरा 0 to 1 space में है और जब मैं इसे model करूँगा और जो भी basic primitive मैं यहाँ पर create करूँगा वो भी grid 0 पर create होगा तो वो दोनो image plane and basic primitive दोनो overlap ना हो इसलिए मैं इस reference image को थोड़ा पीछे कर रहा हूँ अब मुझे इसे model करने के लिए एक basic primitive के जड़वत पड़ेगी अगर इस shape को देखते है तो यह basic cylinder shape है और इसे create करने के लिए हम cylindrical shape का use करेंगे तो अगर मैं यहाँ create में आता हूँ तो create में यहाँ polygon primitives है यहाँ polygon primitives में आने के बाद यहाँ cylinder का primitive available है तो मैं अगर इसे click करता हूँ तो यह grid के 0 में create हो जाएगा make sure कि आपका interactive creation का जो option है वो check off है अगर यह option check on रहता है तो आपको इसे interactively create करना होगा तो अगर मैं इसे on कर लेता हूँ और एक बार फिर से अगर cylindrical shape लेता हूँ तो यहाँ पर कोई shape create नहीं हुआ है अगर हमें अब shape चाहिए तो मुझे उसे grid पर draw करना होगा तो मैंने पहले इसका base draw कर लिया है अब यहाँ message आ रहा है drag up to set height तो मैंने इसे इसकी height set कर लिया तो कुछ इस तरह से हम interactively से draw कर सकते हैं मैं वापस एक बर front view में आ रहा हूँ और space बर क्लिक कर रहा हूँ ताकि front view को full screen कर सकते हैं अब अगर मुझे इसके subdivisions में change करना है तो मैं channel box में आकर यहाँ से इसकी radius height और subdivisions change कर सकता हूँ इसे create करते वक्त भी creation में हमें कुछ options available होते हैं अगर मैं अगर आपको चाहिए तो आप यहाँ से भी इसके subdivisions change कर सकते हैं लेकिन इसे create करने के बाद हम फिर से इसे channel box से change कर सकते हैं तो usually मैं यही से इसे change करना prefer करता हूँ rather than creation menu से तो यहाँ पर हमने cylindrical shape create कर लिया है अब मैं इसे scale कर लेता हूँ इस shape इस size में तो मैंने r press किया है keyboard पर ताकि मैं scale tool को activate कर सकूँ और मैं यहाँ center से इसे scale कर रहा हूँ अगर आप इसे particular एक axis में scale करते है तो यह non proportionally scale हो जाएगा अगर मैं यहाँ front four panel view में आके अगर मैं इसे सिर्फ x axis में scale करता हूँ तो यह non proportionally scale होगा अगर हमें इसे proportionally scale करना है तो इसे center से select करके इसे scale किजिए ताकि यह properly proportionally scale हो अब मैंने इसे scale कर लिया अब मैं इसकी height भी set कर लेता हूँ y axis में मैं इसे वापस एक बार scale कर रहा हूँ and maximum मैंने इसे cover कर लिया है जो हमारा basic primitive है उसके वज़े से हमारा reference image cover हो गया है मुझे इसके through दिख नहीं रहा है तो अगर हम इसके through देखना है तो आइदर wireframe mode में जाना होगा जिसके लिए हम keyboard shortcut 4 यूज करते है या फिर अगर मैं shaded mode में ही रहता हूँ shaded mode में वापस आने के लिए keyboard shortcut 5 यूज करते है और shaded mode में आकर यहाँ पर अगर मैं एक्सरे का यह जो option है इससे activate कर लेता हूँ तो हम इसके through देख सकते हैं हमें इस shape को proper set करना होगा तो इसे set करने के लिए हमें कुछ divisions लगेंगे क्योंकि यहाँ से inside scale किया हूँ इसको हमें inside scale करना होगा इस shape को hold करने के लिए हमें यहाँ पर एक edge loop लगेगा अगर हमें edge loop चाहिए तो either हम यहाँ से subdivisions add कर सकते हैं क्योंकि अभी तक हमने इसके component में कोई भी change नहीं किया है या फिर अगर हम यहाँ से edit mesh tools में आ जाते हैं तो mesh tools में insert edge loop tool का option होता है तो यहाँ से मैं insert edge loop tool select कर रहा हूँ एंड मुझे एक edge loop यहाँ पर draw करना है तो मैं इसे edge पर click कर रहा हूं एंड यसे यहाँ पर draw कर लिपाँ अब एक edge loop मुझे यहाँ पर लगेगा क्योंकि यहाँ पर यह straight है तो मैंने यहाँ पर भी एक edge look इसे draw कर लिए अगर आप image observe करेंगे तो इस image में हलका सा perspective है उस वज़े से हम exactly इस image को follow नहीं कर सकते हैं बट हम जितना ज़्यादा possible हो सकता है उतना इसे follow करेंगे तो यहाँ पर मैं अब मुझे components select करने हैं और मुझे components में vertices जाएगे तो मैं right click कर रहा हूँ and right click करके मैंने vertices select कर लिए vertices select करके मैं इन सभी vertices को drag करके select कर रहा हूँ and वापस एक बार मैं scale tool में आ रहा हूँ R प्रेस करके और इन vertices को मैं scale कर लेता हूँ तो यह shape हमने यहाँ पर select कर लिया बट अगर आप एक चीज़ observe करते हैं तो यहाँ पर इनसाइड scale है मतलब हमें एक edge loop यहाँ पर भी लगेगा तो मैं वापस एक बार object mode में आ जाता हूँ edit mesh में आते हैं sorry mesh tools में आते हैं and insert edge loop select करते हैं और एक edge loop यहाँ पर drop करते हैं तो अब इस edge loop को मुझे scale करना होगा inside तो इस loop को ही मैं select करके हूँ and इसे मैं inside scale कर लेता हूँ और इस edge loop को अगर आपको आपने उस edge loop को deselect कर दिया है और अगर आपको वापस complete edge loop select करना है तो उसके लिए आप उस edge को select कीजिए उस पर double click कर दिजिए तो वो complete loop select हो जाएगा और फिर मैं वापस एक बार scale tool में आ रहा हूँ और इसे यहाँ पर scale कर लेता हूँ और इस loop को भी मैं इस shape को भी मुझे थोड़ा सा बढ़ा करना होगा क्योंकि यह मुझे exact नहीं दिख रहा है तो मैंने bottom and top vertices select कर लिए है right click करके and इसे मैं थोड़ा सा scale कर लेता हूँ अब object mode में आते हैं वापस एक बार edge loop में आते हैं और इस edge loop को मैं थोड़ा सा उपर move कर लेता हूँ क्योंकि यह थोड़ा नीचे हो गया था अब यह ठीक लग रहा है तो perspective में आकर अगर हम देखते हैं तो कुछ इस तरह से हमारा shape दिख रहा है अब यह bottom portion पर हमें काम करना हुगा तो मैं इससे select कर लेता हूँ और यहां से यहां पर मैं एक edge loop add कर लेता हूँ तो यहां पर हम mesh tools में आकर insert edge loop tool ले सकते हैं यहां फिर अगर आप object mode में हैं और अगर आप shift right click करते हैं तो आपको यहां पर marking menus दिखेंगे और इन marking menus में एक insert edge loop tool का option होता है तो मैंने यहां पर shift right click किया है और यहां से मैं insert edge loop tool ले रहा हूँ तो यह shortcut भी आप use कर सकते हैं और जितना जाद आप shortcut use करेंगे उतना ही आपका काम fast होगा यहां पर मैं इस edge loop को draw कर लेता हूँ यहां से मैं इसे draw कर रहा हूँ एक edge loop मुझे यहां पर लगेगा अब मैं vertex mode में आ रहा हूँ vertex mode में आके मैं इन सभी vertices को select कर लेता हूँ और इहें inside scale कर लेता हूँ इसे मैं थोड़ा सा उपर कर रहा हूँ यहां पर and move tool से मैंने उसे उपर कर लिया and मैं वापस एक बार उसे scale कर रहा हूँ इस shape को भी मैं एक बार scale कर लेता हूँ अब यहाँ पर इस shape को मैंने draw कर लिया और इसे मुझे और ज्यादा scale करना है तो कुछ इस तरह से मैंने shape को draw कर लिया अब अगर मैं perspective में आके देखता हूँ तो यहाँ पर हमारे पास यह shape एक basic shape can का दिख रहा है जब हम इसे render करते हैं तो हम इसे hard surfaces में render नहीं करते हैं हमें इसे render करने के लिए smooth apply करना आता है अगर आपको smooth preview screen पर देखना है तो उसके लिए हम keyboard पर 3 praise करते हैं जो इसे sub-due में convert कर देगा sub-due में convert कर देगा तो यहां पर अगर देखता है तो यह smooth version में इसने अपना shape hold नहीं किया अगर इसके shape को अगर हमें hold करना होगा तो हमें कुछ edge looks इसे add करने होगे इसमें ताकि वो shape को hold कर सके तो मैं object mode में आ जाता हूँ one press करता हूँ और जो हमारी important edges है वहाँ वहाँ पर मैं यहाँ इसे hold करने के लिए कुछ edge loops add कर देता हूँ तो मैं अगर shift right click करता हूँ वापस तो यहाँ पर insert edge loop tool का option आएगा और मैं यहाँ पर एक edge loop add करता हूँ और जितना close हम उसे add करेंगे उतना perfectly वह से hold करेगा तो मुझे यहाँ पर यह edge hold करना है और उपर से मुझे इसे थोड़ा smooth रखना है तो मैं इस edge को थोड़ा सा dual draw कर रहा हूँ then यहाँ पर मुझे इसे hold करना है तो मैं एक edge यहाँ पर दे रहा हूँ then यहाँ पर भी मुझे इसे hold करना है मैं परस्पेक्टिव में आ जाता हूँ and perspective में आकर हमने यहाँ पर folding एज़े side कर लिए अब मैं यहाँ पर इसे एक एज लूप देता हूँ and यहाँ पर इसे एक एज लूप देता हूँ साथ ही साथ मैं ऊपर भी एक एज लूप टो कर रहा हूँ अब अगर मैं object mode में आ जाता हूँ and press 3 press करता हूँ keyboard पर तो इसने ये top shape hold कर लिया है अगर मैं यहाँ front view में आकर दिखाता हूँ तो यहाँ पर इसने top shape hold कर लिया है मुझे wireframe on shaded on करना है तो मैं पहले तो यहाँ से wireframe on shaded on कर लेता हूँ या फिर अगर मैं keyboard पर alt and 5 press करता हूँ तो भी हम wireframe on shaded on कर सकते हैं तो अब अगर देखते हैं तो हमने इस shape को hold कर लिया है और जो bottom part है उसे अभी भी हमने hold नहीं किया है तो मैं वापस एक बार age loop tool में आता हूँ either mesh tools से या फिर shift right click करके हम insert age loop tool से लेक कर सकते है और एक age मैं से यहां पर दे रहा हूँ hold करने के लिए एक bottom एक age हम यहां draw करता है और एक यहां तो अब अगर मेरा object mode में आता हूँ and keyboard पर 3 press करता है तो इस shape को हमने hold कर लिया है तो यह हमारा basic shape है जो हमने हमारे reference image से draw कर लिये create कर लिये अब मुझे इसका can का यह जो उपर का portion है उसमें काम करना है बढ़ उससे पहले मैं इस file को save कर लेता हूँ माया की एक पुरानी आदत है यह कभी भी crash हो सकता है तो मैं इसे save कर लेता हूँ save scene as and यहाँ पर मैंने मेरा project already set करके रखा हूँ है तो वो यहाँ पर save हो जाएगा तो मैं cake 1002 करके इसे save कर रहा हूँ and make sure कि आपका जो extension है वो MA है Maya asking not binary क्योंकि जब कभी माया की file crash हो जाती है तो माया MA जो इसका extension है वो एक temporary file create कर लेता है और उसे save कर लेता है तो अगर कभी हमारा crash भी हो जाता है तो हमें temp folder में Maya का file मिल जाता है बट अगर आप Maya binary use कर रहे है तो binary में आपको कोई भी इस तरह का file save नहीं मिलता है तो जितना भी आपका data है वो सारा loss हो जाता है उसी वक्त crash होगा और इसकी यह आदत ही है यह बहुत पुराना बग गय माया का और यह अभी तक solve नहीं हुआ है तो मैं इसे save कर लेता हूँ अब हमें इस top part पे काम करने है इस top part पे काम करने के लिए हमें एक और reference image लगेगा जो top part, top portion का है तो यहां पर मैं space bar प्रेस कर रहा हूँ और top view में आके उसे highlight कर लेता है full screen यहां view में आकर मैं वापस image plane select कर रहा हूँ या फिर आप यहां से यह जो shortcut से image plane के इने भी use कर सकते है तो यहां पर मैं image plane के shortcut पे panel toolbar पे मैंने click किया यहां source images में मैं आ जाता हूँ वर source images में आके यहां पर कुछ top के references है यह image है जो हम use कर सकते है या फिर एक यह image है जिसे हम use कर सकते है तो यह image clear है तो मैं इस image को select कर रहा हूँ और इसे मैं open कर लेता हूँ अब इसे open करने के बाद यह image काफी बड़ा है और यहां पर मैं अगर x-ray on कर लेता हूँ और वायर फ्रेम हों shaded alt f5 या फिर यहां से हम इसे on कर सकते है और मैं इस image plane को select करके इसे मैं scale कर रहा हूँ ताकि मैं इसे properly set कर सको अब हमें पता होना चाहिए कि हमारा top कहां तक है तो हमारा जो top area है वो यह जो face है इतना ही है तो अगर आपको इस पूरे circle को select करना है यह triangle में है अगर यह chords में होता और अगर मैं shift double lick करता था face select करके तो यह complete face loop select कर सकता था बट triangles होने के वज़े से यह loop select नहीं करेगा और यहाँ पर हमें कुछ alt trick यूज करने होती है तो अगर मैं tab की प्रेस करता हूँ keyboard पर और tab की को प्रेस करके अगर यहाँ पर मैं draw पर लेता हूँ drag करता हूँ mouse को तो यह उन सभी को select कर लेगा तो tab and drag तो यह complete face हम select कर सकते हैं अब यह जो face है इतना ही face हमारा top view का है और बाकी जो है वो bottom portion तो इन faces को मैंने select कर लिया है और उसके साथ ही मैं इस top के image plane को select कर रहा हूँ और top view में आकर इसे मैं isolate कर लेता हूँ isolate करने के लिए यहाँ पर option available है जो पैनल टूल बार में है यहाँ फिर हम यहाँ show में आकर isolate select कर सकते हैं तो यह जो है मैंने select कर लिया है दोनों एक image plane और एक यह top face और हम इसे isolate कर सकते हैं उसके लिए keyboard shortcut Ctrl 1 भी आप use कर सकते हैं या फिर यहाँ से हम इसे isolate कर सकते हैं तो यह जो portion है हमने isolate कर लिया अब इतने faces और image plane सिर्फ हमें यहाँ दिख रहा है तो मैं image plane को वापस select कर रहा हूँ और इसे मैं scale कर लेता हूँ हमारे shape के साब से तो हमारा shape कुछ इतना है यह मैंने यहाँ पर select कर लिया अगर आप देखते तो इस image में भी थोड़ा सा perspective है और यह perfect नहीं बैट रहा है image बट स्टिल हमारा काम इससे हो सकता है तो यहाँ पर इसे select कर लिया है मैंने मैं 3 प्रेस कर रहा हूँ और अब अगर यहाँ आते है परस्पक्टिव में और मैं top के image plane को select करके थोड़ा नीचे सरका लेता हूँ ताकि वह हमें वहाँ disturb न करें अब इसे select करके यह बहुत जादा bright दिख रहा है image plane दोनो front और top तो इ यहाँ इसके कुछ options available है जिसमें एक option है alpha gain तो मैं इसमें थोड़ा alpha add करते हैं तो वह थोड़ा सा front हो जाएगा and 0.5 और same मैं front view के लिए भी कर रहा हूँ इसे भी select करके इसमें alpha again add करते हैं अब इस image में यहाँ पर यह हमारा top view है और इस top view के हिसाब से हमें अब काम करना है तो मैं यहाँ आके इसका isolation मुझे और एक face add करना है तो यहाँ फिर हम इसे select कर लेते हैं one press करते हैं and in faces को मैं select कर रहा हूँ in faces को select करके अब मैं extrude कर लेता हूँ ताकि हमें can का यह जो border है यह मिल सके तो इस border को create करने के लिए मैं पहले तो मुझे इसे extrude करना है तो extrude करने के लिए हम edit mesh में आते हैं और यहाँ पर extrude का option available है तो extrude पर मैं click कर रहा हूँ और यहाँ पर हमें एक manipulation handle मिल रहा है and यहाँ पर कुछ options आए हुए तो सबसे पहले तो है thickness तो मैं perspective में आ जाता हूँ and यहाँ आने के बाद thickness अगर हम इसे add करते हैं तो हम इसे उपर या नीचे कहीं पर भी extend कर सकता है तो मुझे वापस एक बार extrude कर रहा हूँ मैं तो thickness हम इसमें add कर सकते हैं उसके बाद local translates ही भी उसमें thickness ही add करेगा देन अगर मुझे offset चाहिए तो मैं इसे offset दे सकता हूँ अब अगर आप देखते हैं तो यहाँ अगर मैं top face में आ जाता हूँ तो यहाँ पर हमें यह crease create करना था तो यह crease create करने के लिए मैं अगर 0.05 इसमें offset दे देता हूँ तो वह crease हमें यहाँ पर मिलेगा and then मुझे इसे नीचे extrude करना है तो मैं इसे वापस एक बार extrude कर लेता हूँ तो वापस एक बार extrude करने के लिए मैं edit mesh में आ रहाँ और इन जो selected faces है उन्हें वापस एक बार extrude कर लेते हैं यहां पर आप इस manipulation handle को use कर सकते हैं या फिर इन options को use कर सकते हैं या फिर extrude करने के बाद अगर आप move tool activate कर लेते हैं W press करके और इसे move करते हैं दीजे तो भी आप इसे extrude कर सकते हैं तो मुझे नहीं पता exactly कि कितना इसका depth था बाट मैं manually से यहां तक रख रहा हूँ तो अगर हम reference images देखते हैं तो इस image में अगर हम देखते हैं तो यह कुछ इतना deep है तो यहां पर मैंने इसे extrude कर लिया है अब नहीं object mode में वापस आ रहा हूँ object mode में वापस आने के बाद इस image को अगर हम देखते हैं तो यह जो part है इसमें arc है और यह hold किया हुए तो हमें यहाँ पर holding edges एड़ करनी पड़ीगी तो सबसे पहले मैं एक edge एड़ कर रहा हूँ जो यहाँ पर मुझे चाहिए अब हम insert edge look tool select करते हैं और यहाँ पर एक edge एड़ कर लेते हैं अब इस edge को एड़ करने के बाद मैं move tool में आ रहा हूँ इस edge look को select कर रहा हूँ और इस edge look को select करके मैं इसे थोड़ा नीचे कर लेता हूँ अब हम इसे hold कर लाएं तो मैं object mode में आ रहा हूँ इस edge को भी मैं select कर रहा हूँ और इसे थोड़ा सा उपर करते हैं तो अब अगर देखते तो हमने यहाँ पे एक आर्क क्रियेट कर लिया है अब मैं इस शेप को होट कर लेता हूँ तो मैं इस शेप को होट कर लेता हूँ यहां पर मुझे एक edge loop change, तो मैं object mode में आ रहा हूँ, W प्रेस करते हैं और 3 प्रेस करके इसे चेक कर लें, तो यह कुछ इस तरह से हमारा shape हमें मिल रहा है, यहां पर इस shape को हमने hold नहीं किया है, तो उस वज़े से जब हम smooth कर रहा है, तो यह यहां पर अपना shape छोट रहा है, यहां पर अगर देखते हैं, तो हमें इस shape को भी create करना होगा, यह अगर देखते हैं तो थोड़ा सा उपर के तरफ आया हुआ है, यहां crease create हुए, एक, दो, और यह third crease, तो यह shape अब हमें create करना होगा, तो वो crease create करने के लिए मैं इन faces को select कर रहा हूँ, मैं tap की press कर रहा हूँ, tap की press करके मैं drag कर रहा हूँ, ताकि मैं इन सभी faces को select कर सकूँ, और इन सभी को मैं वापस एक बार extrude कर लेता हूँ, तो edit mesh में हम extrude कर सकते हैं, यहां फिर अगर मैं faces select करने के बाद किसी भी component को select करने के बाद अगर हम shift right click करते हैं, तो हमारे marking menus change हो जाकते हैं, अगर हम object mode में इन ही marking menus को देखते हैं, तो यहां पर हमारे marking menus कुछ ऐसे हैं, अगर मैं faces select कर लेता हूँ, अगर फिर देखते हैं तो यहां से हमारे कुछ marking menus change हो गाए, तो यह उस component से related है, और यहां पर extrude face का option मिल रहा है, अब मैंने इसे extrude कर लिया है, मैं R प्रेस कर रहा हूँ keyboard पर और इसे inside में scale कर लेता हूँ, inside scale करने के बाद मुझे देखना होगा कि मुझे कहां तक इसे scale करना है, क्योंकि यह जो crease है, यहां पर इस shape में 2 crease है, और वो जो हम reference image देख रहा है, इस image में 3 crease, 3 अलग-अलग जगह उपे crease है, तो यहां पर आधर हम यह follow कर सकते हैं या उसे भी follow कर सकते हैं, तो मैंने यहां पर इसका extrude कर लिया है, मैं वहाँ पस एक بार इसे extrude कर रहा हूं, और इसे extrude करने के बाद मैं इसे पहले तो थोड़ा सा उपर move कर लेता हूं, and inside scale कर लेता हूँ अब मैं इसे वांपस एक बार extrude कर लेता हूँ तो shift right click and extrude and इसे extrude करने के बाद हमें यहाँ पर crease create कर गए है तो हमने पहले उपर इसे extrude किया था and then मैं इसे नीचे की तरफ extrude कर रहा हूँ तो यह जो shape है यह हमें यहाँ पर मिल जाएगा then एक और बार में इसे extrude कर रहा हूँ इसे scale करते है and इसे उपर के तरफ scale कर, move करते है तो हमने यहाँ पर यह जो crease है इस crease को create कर लिया है and मैं इसे move कर रहा हूँ अब थोड़ा and इसे एक बार और extrude करके मैं scale कर लेता हूँ यहाँ पर and इसे मैं move कर रहा हूँ उपर के तरफ okay अब मैं वापस एक बार object mode में आ जाता हूँ इक को भी मुझे hold करना है इसे अब अब अगर हम 3 प्रेस करते है तो यह जो शेप है यह हमने create कर लिए अब वापस एक बार में top view में आ रहा हूँ और top view में आके हम इस शेप को चेक करते हैं तो यह हमारा शेप है और उसके बाद यहाँ पे यह क्रीज है जो तीचे की तरफ अब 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 push हुई है तो यह opening lead का push है तो इसे हमें model करना होगा तो उसे model करने के लिए मैं वापस इन faces को select कर रहा हूँ और tap प्रेस करके मैं drag कर रहा हूँ ताकि मैं सभी faces को एक साथ select कर सकूँ और इने select करके मैं वापस एक बार one press कर रहा हूँ और इसे मैं extrude कर लेता हूँ inside तो इसे extrude कर रहा हूँ and अगर आप इस shape को observe करते है तो यह जो shape है यह symmetrical shape है अगर मैं इसका half properly model कर लेता हूँ तो second half मुझे automatically मिल जाएगा तो मुझे symmetry अगर on करनी है तो उसके लिए हमें move tool के options में आना होगा यहाँ पे toolbar पे अगर मैं आता हूँ और move tool पे double click करता हूँ तो उसके tool settings में options open हो जाएगे and उसके बाद यहाँ पे symmetry setting होती है इस symmetry setting में अगर आप देखते तो यह blue color का arrow हमें दिखा रहा है जिसे हमें move करना है अगर मैं vertices में आता हूँ तो यह जो blue color का arrow है इसे ही मैं maximum move करूँगा तो मैं इसका symmetry में आकर object z select कर लेता हूँ and इसे close कर लेते हैं तो अब अगर आप देखोगे तो यहाँ पर symmetry object z on हो गया और यह यहाँ पर show कर लेता हूँ तो इसे मैं properly यहाँ पर adjust कर लेता हूँ अगर मैं इस side से किसी vertex को move करता हूँ तो यह second side का जो vertex है उसे भी move करेगा तो मैं इसके mesh flow को ध्यान में रखते हूँ इसे move कर रहा हूँ and इस shape में हम इसे move कर लेते हैं then यहाँ पर यह correct ही है तो यहाँ पर यह जो side है यह side हमारा ऐसे लेग रहा है कि थोड़ा सा बाहर गया हूँ है बट हमारा जो image है वो image exact नहीं है इसमें थोड़ा सा perspective है उस वाजे से हमारे दोनों sides थोड़े से different दिख रहे हैं बट यह जो shape है यह symmetrical है तो मैंने एक side से set कर लिया है तो यह second side से exactly ऐसे ही रहेगा मैं वापस एक बार faces में आ रहा हूँ और यह faces last time selected तो माया ने उसे select ही रखा हुआ है और मैं इसे वापस एक बार extrude कर लेता हूँ इस shape को मैं adjust कर लेता हूँ quickly तो मैं इस shape को यहाँ पर adjust कर लिया यह एक vertex हमारा बच गया और इसे में थोड़ा सा back side move कर रहा हूँ अब अगर हम object mode में आते हैं और यहाँ पर हम perspective में देखते हैं तो यह जो shape है यह हमने create किया है and मैं वापस एक बार faces में आ रहा हूँ and faces में आके यह जो faces है यह last selected थे यह वैसे ही selected है इन्हे मैं नीचे move कर लेता हूँ ताकि हमें वो crease मिले तो यह नीचे move करने के बाद मैं object mode में आ रहा हूँ and मैं 3 प्रेस करता हूँ ताकि मैं उस shape को देख सकूँ तो अगर अब देखते हैं तो वो shape हमने create कर लिया है लेकिन उसमें hold नहीं है तो उसे हमें hold करना होगा तो मैं object mode में आके shift right कर रहा हूँ and insert edge loop tool select कर रहा हूँ and now मैं यहाँ पर एक edge loop दे देता हूँ ताकि इसे hold कर सके और यहाँ पर एक and इसे यहाँ पर edge loop दे देता हूँ तो मैं इसे three press कर रहा हूँ and अब अब अगर देखते है तो हमने यह जो shape है इसे create कर लिया है मैं top view में आके एक बार आपको दिखा देता हूँ तो यह shape exactly यहाँ पर placed है अब इस shape के बाद यहाँ पर एक opening cap का shape है इसे भी हमें model करना होगा तो मैं one press कर रहा हूँ and one press करके मैं इन faces को select कर लेता हूँ मैं tab की से इसे select कर रहा हूँ and symmetry में होने क्यों जैसे जब मैंने half faces select किये तो other half automatically माया ने symmetry से select कर लिया तो अब मुझे इस shape को create करना है इस shape को create करने के लिए मैं वहाँ पस एक बार extrude faces कर रहा हूँ and इसे scale कर लेते हैं और इसे scale करने के बाद यह भी shape symmetrical है ऐसे लग रहा है कि यह symmetrical नहीं है बट यह image perspective का problem है तो हम इसे symmetry में set कर लेते हैं तो मुझे इस arc को follow करना है मैं move tool में आ र इसे यहाँ पर हम properly edge flow के हिसाफ से set कर लेते हैं अब इसे भी हमें proper set करना होगा जब हम एक vertex को select करते हैं और next vertex पर हमें जाना होता है जम करना होता है तो अगर मैं keyboard पर arrow please press करता हूँ तो भी हम next vertex पर जम कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर arrow crease से अपने next vertex पर जम कर रहा हूं तो हमने इस shape को यहाँ पर create कर लिया है और मुझे एक और shape चाहिए तो मैं वापस faces में आ रहा हूं और इस face को मैं वापस एक बार extrude कर रहा हूं and extrude करके vertices में आके इन्हें set कर लेते हैं मुझे से यहां पर रखना है mesh flow maintain करना होगा हमें and okay तो इस face को मैं पीछे push कर रहा हूं तो यहां पर हमने इस shape को create कर लिया है अब मैं perspective में आ रहा हूं and perspective में आके मैं इन faces को select कर रहा हूं and in faces को मैं वापस एक बार extrude कर रहा हूं extrude करके मुझे इनमें offset add करना है पहले तो तो मैं offset में आ रहा हूं और मैं 0.05 इसमें ज्यादा हो रहा है तो मैं control प्रेस करके इसका offset value को change कर रहा हूं तो यहां पर 0.02 offset value मैंने रखिये अगर control प्रेस करके हम किसी भी option पर mouse ड्रैग करते हैं तो उसे slowly increase करेगा या decrease करेगा अगर हम वही का हम shift प्रेस करके करते हैं तो वह बहुत ज्यादा speed या फिर बहुत ज्यादा jump जो है उसके वह ज्यादा लेगा तो मैं यहां पर Q प्रेस कर रहा हूं object mode में आ रहा हूं and object mode में आकर मैं इन faces को select करके वापस एक बार extrude कर लेदा हूं इसे भी hold करना होगा तो मैं one press कर रहा हूं and यहां पर insert edge loop tool लेकर मैं पहले तो यहां पर एक edge loop ले लेता हूं जो हमने दिया नहीं था then इस shape को भी मुझे hold करना है यहां से and मुझे इसे भी hold करना होगा but मैं इसे ज्यादा edges नहीं दे रहा हूं दो ही edges में मैं इसे close कर रहा हूं object mode and अब अगर मैं three press करता हूं तो यह इस shape को hold कर लिया है and यह कुछ ऐसे दिख रहा है यह हमारा यह shape है जो bottle opening का जो break होता है and then यहां पर यह last shape बचा हुआ है जो tan पर है उसके बाद जो object है वो हमें secondary यहां पर create करना होगा secondary object में वहां बनाना पड़े इस last shape को बनाने के लिए हम वापस इन faces को select कर लेते है and tap press करके मैं इने drag कर रहा हूँ दाट ही multiple selection हो जाया and इन faces को मैं एक बर वापस extrude कर रहा हूँ और इने scale कर लेता हूँ inside अब इने scale करते वक्त मैं इस shape तक इस scale कर रहा हूँ so यहां तक मैंने scale कर लिया और मैं इस edge flow को adjust कर लेता हूँ vertices select करके vertex board पर आ रहा हूँ और यहां पर मैं इसे थोड़ा सा back side place कर रहा हूँ and इसे भी move कर रहा हूँ इस vertex को भी मैं flow edge flow को देखते वे मैं इन vertices को adjust कर रहा हूँ अब इन्हें भी हम थोड़ा थोड़ा move कर लेते है and यहां से इसे शुरू करते हैं मैं इसे back कर रहा हूँ then इस edge को मैं यहां पर properly move कर लेता हूँ this edge को मैं this edge के साथ flow कर रहा हूँ so हमारा जो edge flow है वो हमने maintain कर लिया और यहां पर हमें एक shape मित रहा है और इसी shape से हम वो जो can opener का shape है उसे adjust करेंगे मैं इसे वापस एक बार अगर extrude कर लेता हूँ top view में आके यहां पर यह दो गलत faces सेलेक्ट हुए तो मैं इने undo कर रहा हूँ and इतना ही हमें चाहिए तो वापस एक बार इसे extrude करते है और प्रेस करते and इसे adjust कर लेते हैं अब माई vertices में आ रहा हूँ अब मोट्रोल सेलेक्ट कर रहा हूँ और इन्हें properly इस edge पर place कर लेते हैं कर रहा हूँ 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 इन एड़ जिस करते गए हमों शेप को प्रॉपर क्रियेट कर लेंगे बाइन ऑंडो जप वाइन. अब वापस एक बार इन faces को select करते हैं और इन्हें extrude करते है ताकि वो अंदर का जो part है वो हमें मिले पॉस्पेक्टिव में आ जाते हैं और इन faces को नीचे पुश करते हैं अब यह जो part है यह flat है अगर हम image observe करते हैं तो यह जो part है यहां से flat है और इस side नीचे पुश हुआ है तो इसे flat करने के लिए मैं invertizes को select कर रहा हूँ एक दो invertizes को select करके मैं y-axis पे click कर रहा हूँ ताकि y-axis activate हो जाए दिन मैं keyboard पे shortcut प्रेस कर रहा हूँ snap to the point का V तो V प्रेस कर रहा हूँ axis activate कर रहा हूँ and middle mouse से इस point के पास drag कर रहा हूँ तो वो उस point के height पर आ जाएगा तो वो flat हो जाएगा तो object mode में आ जाते है and 3 press करते है तो अगर आप observe करेंगे तो यह जो हमारा shape है यह आपने model कर लिए अब इसे अगर आपको hold करना है तो यहाँ पे हम edge loop add कर सकते है जिससे यह shape properly hold हो जाएगा तो मैं 3 press कर रहा हूँ and अब अगर देखते है तो यह हमारा opener का shape create हूँ चुका है अब इसमें सिर्फ एक object बनाना बचा हुआ है वो है उसका cap इस last part को model करने के लिए हम एक cube create कर लेंगे and cube create करने के लिए मैं वापस create में आ रहा हूँ and polygon primitives and cube इस cube को मैं उपर move कर लेता हूँ and top view में आकर isolate selection में यह हमें यहाँ पर visible हो रहा है तो इसे मैं exact shape में scale कर लेता हूँ तो इसे scale करने के लिए मैं r press कर रहा हूँ keyboard पे और इसे properly scale कर लेता हूँ इसे scale करने के बाद इसके जो faces है इन faces इसमें actually मुझे एक division चाहिए center में तो वो center division add करने के लिए अधर हम inside edge loop तो यूज कर सकते हैं या फिर अगर मैं edge mode में आता हूँ और एक edge को select करता हूँ और उस edge को select करके अगर मैं control right click करता हूँ तो यहाँ पर options आता है कुछ to edge ring utilities and to edge ring and split तो वो exactly center से उसे divide करते हैं तो either आप insert edge loop के लिए उस कर सकते है या फिर अगर आपको center से किसी edge को divide करना है तो edge ring utilities से उसे split कर सकता है या फिर एक और tool होता है माया में edit mesh में वो होता है connect तो इससे भी आप उसे connect कर सकते हैं तो यहाँ पर आकर मैं इन four faces को select कर लेता हूँ और इन four faces को select करके हम इन्हें extrude कर लेंगे इन्हें extrude करने के बाद इन्हें मुझे offset में extrude करना है तो मैं इसे offset में extrude करता हूँ और इसका keep faces together का option है इसे मुझे off करना है मुझे इन्हे separately extrude करना है तो मैं इसे off कर देता हूँ तो यह separately extrude होगा है and in faces को मैं backspace press करके delete कर देता हूँ अब यह जो open area है हमें इसे पहले close करना होगा तो उसके लिए मैं object mode में आ रहा हूँ object mode में आकर हम append to polygon tool यूज़ करेंगे जिससे mesh tools, append to polygon tool and इसे हम इसे close कर लेंगे तो append to polygon tool यूज़ करने के लिए मुझे इसके edge पर click करना होगा then second edge पर click करना होगा and अगर मैं enter press करता हूँ तो वहाँ पर हमें face मिलेगा मैं g press कर रहा हूँ to repeat the last tool edge, edge, enter then again g press करता है मैं इस object पर actually यूज़ करना है, click, click, backspace click, click and enter, click, click and enter, अब इस side में भी मैं इसे close कर लेता हूँ click, click, click and enter, click, click again, कभी-कभी append to poly control प्रॉपरली वर्क नहीं करता है, उसके लिए उसे एक बार फिर से close कर के open कर देशा हूँ, यहां पर यह मैंने close कर दिया अएरिया and अब मैं टॉप व्यू में आ रहा हूँ, अगर मैं 3 प्रेस करता हूँ, तो यह हमें कुछ ऐसा शेप मिल रहा है, तो इसे मुझे थोड़ा सा स्केल करना होगा, क्योंकि यह थोड़ा छोटा होगे है, अगर मैं वर्टाइसेस में आता हूँ, सबसे पहले तो मैं यहां पर एक एज कर लिया है, और मैं इसे स्केल कर लेता हूँ, आब इसे आउटसाइड स्केल करने के बाद, अगर हम अबसेर्व करते हैं, तो यह जो शेप है, यह हमें मिल रहा है, and then मैं यहां पर भी एक एज आड़ कर लेता हूँ, and इस एज को मैं पीछे मूव कर लेता हूँ, यहां पर मुझे एक एज चाहिए, तो एज रिंग उटिलिटिक्स, टो एज रिंग एंड स्प्लेट मा कर रहा हूँ, और यह जो एज है, इसे मैं deselect कर रहा हूँ, यहां से, and इस पार्ट को मैं, और राउंड कर लेता हूँ, then मुझे यहां पर भी एक एज चाहिए, and यहां पर भी तो इन दोनो एज लूप्स को मैं सिलेक कर रहा हूँ, and इन दोनो एज लूप्स को मैं पीछे के तरफ मूव कर लेता हूँ, and यहां से, मुझे इस फेस को एक्स्ट्रूड करना है, तो इस face को extrude करने के लिए मैंने इन दोनों faces को select कर लिया है extrude faces में आते हैं W प्रेस करते हैं और इसे outside move कर लेते हैं इसे extrude करने के बाद मैं इसे scale कर लेता हूँ undo करते हैं यह properly मैं इसकी history delete कर रहा हूँ edit delete by type and history and मैं वापस इन faces को select कर रहा हूँ और यहां से मैं symmetry भी off कर देता हूँ इस वक्त मुझे symmetry का कोई काम नहीं है तो मैं symmetry में आ रहा हूँ and symmetry हम reset कर देते हैं तो यह off हो जाएगा and इसे मैं scale कर रहा हूँ अब vertex में आते हैं और invertices को मैं बाहर के दरफ फूल कर लेता हूँ and इसकी जो position है उस पर मैं इसे place कर रहा हूँ तो थोड़ा सा मैं scale कर रहा हूँ अब यहां से मुझे इसे थोड़ा सा extend करना है तो मैं यहां पर edge में आ रहा हूँ यहां से इसमें एक edge add कर रहा हूँ और यहां पर भी मैं इसमें एक एचाइड कर रहा हूं इन दोनों एजस को सिलेक्ट करके मैं आउटसेड स्केल कर लेता हूं सेम मुझे यहां पर भी एक डिवीजन चाहिए जो इसे अल्ड करेगा तो अब अगर मैं अबजेक्ट मोड में आ जाता हूं और शेप को अगर हम देखते हैं तो यह शेप हमने यहां पर डिजाइन कर लिया है मुझे इसे थोड़ा सा छोटा करना पड़ेगा बट उतना ओके स्केल करते हैं और यह यहां पर प्लेस होगा है अब इसमें एक और चीज़ बचे हुई है वो है यह जो नट इसमें अड़ेड है बाटा सबसे पहले तो मैं इसे प्लेस कर लेता हूँ इसे हमें स्केल करना होगा बॉटम और इसे स्केल करने के बाद मैं इसे इसके पोजिशन में प्लेस कर लेता हूँ तो यहां पर मैंने इसे place कर दिया है अब मुझे इसमें एक bolt add करना है तो वो bolt add करने के लिए मैं वहाँ पस एक cylinder create कर रहा हूँ create polygon primitives and cylinder and इस cylindrical shape को मैं उपर move कर लेता हूँ इसे scale करते है top view में आकर इसे देखते है and इसे scale करने के बाद तो इसे move करना होगा इसकी position पर left to frame and इसे में नीचे कट हो और मुझे इसे 3 press करना है तो उससे पहले मैं इसमें edge loop side कर लेता हूँ एक edge loop मुझे यहाँ पर चाहिए और एक edge loop हमें bottom में चाहिए तो object mode में आते है and 3 press कर तो अब अगर देखते है तो यह हमारा coke team का जो shape है वो हमें ready कर लिए मैं wireframe में shaded on कर रहा हूँ तो यह कुछ इस तरह देख रहा है तो यह हमारा first model था यह actually थोड़ा सा बड़ा हो गया है इसका position मेरे ख्याल से थोड़ा सा move हो गया है तो मुझे से back side move करना होगा ओके and इस bold को भी मैं थोड़ा सा back side move कर रहा हूँ तो तो यह हमारा coke can का model ready है तो कुछ basic modeling tools यूज़ करके हमने इस coke can के model को design किया अब next studio में हम और ज़्यादा detail में काम करेंगे बट आज के लिए इतना ही तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे like कीजिए और subscribe कीजिए हमारे channel को thanks for watching